हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा टॉटनम वर्सेस मैनचेस्टर सिटी के बीच। मैच का वेन्यू होगा टॉटनम एंड किक ऑफ होगा रात में 10 पीएम पे। तो मैनचेस्टर सिटी आप जानते होंगे प्रीमियर लीग का बेस्ट क्लब माना जाता है और इस सीजन अभी ये ऑल्दो नंबर टू पोजीशन में but still title race on है। इनके और टाइटल आर्सेनल की टाइटल के लिए एक टो टू टो फाइट चल रही है। इनका मैच है टॉटनम से। टॉटनम भी टॉप सिक्स क्लब्स में काउंट होता है प्रीमियर लीग में। फिलहाल टाइटल रेस से तो बाहर हो गया है बट स्टिल टॉटनम यहाँ पे टॉप फोर में फिनिश कर सकता है। इन्होंने रिसेंटली थोड़े से इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस जरूर दिए हैं, लेकिन इनके अंदर इतनी क्वालिटी है कि अपने होम में मैनचेस्टर सिटी को तंग कर सकते हैं। बट फिलहाल इस मैच में मैं फेवरेट सिटी को ही करूंगा बिकॉज ये टॉटनम के कंपैरिजन में एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, फॉर्म भी अच्छी है। तो अभी मेरे अकॉर्डिंग जो फेवरेट टीम है वो मैनचेस्टर सिटी होने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब मैं आपको एक बार पॉइंट्स टेबल दिखा दूं प्रीमियर लीग का। तो सिटी फिलहाल सेकंड पोजीशन में, 20 में अपने 14 मैच जीते हैं, तीन ड्रॉ तीन लॉस हैं। सबसे ज़्यादा इन्होंने 53 गोल मारे हैं, लेकिन 20 गोल कंसीड भी कर दिया और 45 इनके पॉइंट है। अब इनमें और आर्सेनल में पाँच पॉइंट का गैप है, तो श्योरली सिटी यहाँ से सारे मैचेस जीतना चाहेगी और साथ ही ये भी प्रे करेगी कि आर्सेनल अपने कुछ मैचेस में पॉइंट्स ड्रॉप करे जिससे कि सिटी उनसे आगे निकल जाए। वहीं टॉटनम अभी फिफ्थ पोजीशन में इक्कीस में ग्यारह मैच जीते हैं, तीन ड्रॉ सात लॉस हैं, चालीस गोल स्कोर किए, थर्टी वन कंसीड किए और थर्टी सिक्स इनके पॉइंट है। इनको भी यहाँ से अच्छे रिजल्ट लगातार लाने होंगे अगर टॉप फोर में फिनिश करना है। अब मैं आपको दोनों टीम का लास्ट रिजल्ट दिखाता हूँ प्रीमियर लीग में। तो सिटी ने अपना लास्ट प्रीमियर लीग मैच में थ्री नील से वुल्व्स को इजीली हरा दिया। अर्लिंग हालैंड ने हैट्रिक मारी, तीनों गोल इन्होंने मारे, डिब्राइना और महारेज का एक एक असिस्ट था। जबकि टॉटनम ने भी अपने लास्ट मैच में वन नील से फुलम को हराया, केन का गोल था और सन का असिस्ट था। अब ये दोनों क्लब्स एक दूसरे के आमने सामने इस सीजन एक बार हो चुके हैं और मुझे याद है अभी पंद्रह बीस दिन पहले ये मैच हुआ था, वो मैच सिटी के घर में हुआ था और सिटी ने फोर टू से टॉटनम को उस मैच में हराया था। मारेज ने दो गोल मारते, हालैंड अल्वारेज का एक एक गोल था। यहाँ से रॉड्री और मारेज ने एक एक असिस्ट भी दिया था, जबकि टॉटनम की तरफ से एमरसन रॉयल और कुलुसेस्की के एक एक गोल आए थे। अब मैं आपको एक मैच फैक्ट बता दूं, दो मैच फैक्ट, जिससे आपको थोड़ा बहुत ये अंदाजा होगा कि टॉटनम को हम इस मैच में बहुत ज़्यादा लाइटली नहीं ले सकते। वो मैच फैक्ट है, नंबर वन मैच फैक्ट कुछ ऐसा है, Tottenham have won their last four home matches against Man City in all competition. यानी कि ये मैच भी टॉटनम के घर में है और टॉटनम अपने पिछले चार जो होम मैचेस हुए हैं सिटी के अगेंस्ट उनके घर में वो चारों ही जीती है, यानी कि उनका अपने घर में सिटी के अगेंस्ट रिसेंट रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। दूसरा मैच फैक्ट है, Tottenham have kept a clean sheet in their last four home matches against City in all competition. In fact जो चार मैचेस लास्ट टॉटनम सिटी के अगेंस्ट अपने घर में जीती है उन चारों ही मैचेस में टॉटनम ने क्लीन शीट भी रखी है। तो ये जो दो फैक्ट है ना, ये टॉटनम को पूरी तरह से फेवर कर रहे हैं। इससे वैसे तो स्मॉल लीग में तो हम अभी भी सिटी को ही बैक करेंगे, लेकिन अगर आप जीएल खेल रहे हैं श्योरली आप कुछ दो तीन टीम्स मेरे अकॉर्डिंग टॉटनम फेवर के लिए जाएगा क्लीन शीट वाली, क्योंकि मैच फैक्ट यहाँ पे रिसेंटली टॉटनम के फेवर में गए हैं और सिटी के अगेंस्ट गए हैं। तो ये चीज़ आप कर सकते हैं जीएल में, बट फिलहाल अभी के लिए स्मॉल लीग में हम टॉट टॉटनम को नहीं, मैन सिटी को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले मैन सिटी की बात करते हैं, फेवरेट है, अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि सेवन प्लेयर में इनके ही पिक करूंगा। तो सिटी की प्रोबेबल इलेवन कुछ ऐसी हो सकती है, एडरसन मोरास इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे, काइल वॉकर, अकेंजी, लपोर्ट और नाथन एके। फिलहाल इस मैच में अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं सिटी को करूंगा। वैसे मुझे लग रहा है दोनों जगह से गोल आएंगे, मुझे लग रहा है फिर से लास्ट मैच की तरह फोर टू की तरह इस मैच में भी आपको दोनों जगह से गोल आते हुए दिखाई दे सकते हैं। बट स्टिल मैं मैक्सिमम डिफेंडर सिटी के पिक कर रहा हूँ क्योंकि Fantasy वाइज इनके डिफेंस में ज़्यादा क्वालिटी है। दूसरा पोजीशन भी डोमिनेट करेंगे तो इनके डिफेंडर बहुत ज़्यादा पासेस करते हैं, इस वजह से मैं अभी इन चार में कोई तीन सिटी के डिफेंडर ही पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन अगर आपको एक बैलेंस बनाना है आप चाहे तो टू प्लस वन का कॉम्बिनेशन भी ले जा सकते हैं, दो सिटी और एक टॉटनम के डिफेंडर को भी पिक करके चल सकते हैं। अभी अगर ये बैकलाइन खेलती है मेरी टॉप थ्री चॉइस है एकी, लपोर्ट एंड अकेंजी। अब एकी हेडर में भी अच्छे हैं, लेफ्ट बैक पोजीशन से डिफेंसिव ऑफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देंगे, जबकि लपोर्ट और अकेंजी बहुत ज़्यादा पासेस करते हैं, डिफेंसिवली अच्छे हैं और ये दोनों भी हेडेड गोल लगा सकते हैं। इस वजह से मैं इन तीनों को पिक कर रहा हूँ। वॉकर इसलिए ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़े से इनकंसिस्टेंट है Fantasy वाइज, दूसरा इनके रिसेंटली मिनट्स भी अश्योर नहीं है, तो फिलहाल अभी के लिए मैं वॉकर ड्रॉप करके बाकी तीनों डिफेंडर को पिक करके चल रहा हूँ। अगर आपको वॉकर पिक करने हैं, मे भी आप अकेंजी हटा के चाहे तो वॉकर के साथ जा सकते हैं। अब मैं आपको तीन मस्ट पिक प्लेयर बता देता हूँ, Erling Haaland, Riyad Mahrez and Kevin De Bruyne. I think ये तीनों हंड्रेड परसेंट आपकी टीम में रहने चाहिए, बताने की जरूरत नहीं है, तीनों के बारे में आप जानते हैं। हालैंड ऑलरेडी पच्चीस गोल का मार्क छू चुके हैं, अभी आधा ही सीजन हुआ है, तीन असिस्ट कर चुके हैं, रेड हॉट फॉर्म में लास्ट मैच में हैट्रिक मारी है, पेनाल्टी में भी यही है। I think इस मैच में safe and default captaincy option Haaland ही रहेंगे। मारेज की रिसेंट फॉर्म भी बहुत बहुत इंप्रेसिव है, पिछले मैच में ही जो टॉटनम के अगेंस्ट हुआ लास्ट टू लास्ट मैच, उसमें ही इन्होंने दो गोल मारे और लगभग हर मैच में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन गोल असिस्ट से दे रहे हैं, तो मैं इनको ही पिक कर रहा हूँ। और मैं अभी केविन डी ब्राइना को भी ऑलरेडी पिक करूंगा क्योंकि तीन गोल और ग्यारह असिस्ट कर चुके हैं, ये इनके बेस्ट मिडफील्डर है, कभी भी गोल असिस्ट चांस क्रिएट हर चीज़ से आपको पॉइंट दे सकते हैं, तो मैं इन तीनों को श्योरली पिक कर रहा हूँ। बर्नार्डो सिल्वा अभी के लिए मैं इग्नोर कर रहा हूँ, रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं आफ्टर वर्ल्ड कप, बिल्कुल अच्छा नहीं किया इन्होंने। अब जो फोर्थ अटैकिंग प्लेयर है उसमें आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ मैं इधर रॉड्री इधर जैक ग्रिलिश। अब अगर आपको सबसे रिलायबल चाहिए दोनों में, वो ऑब्वियसली रॉड्री रहेंगे। रॉड्री वो प्लेयर है जो बिना गोल से सबको पच्चीस, तीस, पैंतीस, कभी कभी फोर्टी, फोर्टी फाइव पॉइंट भी देते हैं। लेकिन रिसेंटली ग्रिलिश के परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव रहे हैं, बिना गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट दे रहे हैं, बहुत चांस क्रिएट कर रहे हैं, थोड़ा बहुत डिफेंसिव एक दो शॉट ऑन टारगेट, और गोल असिस्ट में भी ये रिसेंटली काफी कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं। इस वजह से हल्का सा मैं रिस्क लेते हुए यहाँ पे ग्रिलिश की तरफ जा रहा हूँ अपना फोर्थ अटैकिंग प्लेयर, लेकिन आपको सेफ जाना है, आप रॉड्री के साथ भी जा सकते हैं। तो ये मैनचेस्टर सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
पेनाल्टी हालैंड लेंगे और ये मैंने सिटी के सीएन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन है, टॉप पिन comment में ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं टॉटनम की। तो लोरिस इनके गोलकीपर हैं, I think ये ज़्यादा टेस्ट होंगे, सिटी ज़्यादा अटैक करेगी तो मैं गोलकीपर लोरिस को ही पिक कर रहा हूँ। थ्री इन द बैक में खेलते हैं रोमेरो, डायर और डेविस इनके तीन सेंटर बैक। इसके अलावा इनके राइट विंग बैक में एमरसन रॉयल और ये चार प्लेयर आपको डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। अब यहाँ पे चेंज क्या हो सकता है, डेविस के प्लेस में हो सकता है लॉन्गलेट अंदर आ जाए और एमरसन रॉयल के प्लेस में इनकी न्यू साइनिंग पेड्रो पोरो को डेब्यू मिल सकता है। फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ ये बैकलाइन है। अभी मेरी टीम का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनना था और कुछ मैं ऐसी टीम ले आ रहा हूँ कि मैं इनका एक भी डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं तीन डिफेंडर सिटी से ले आ रहा हूँ और मैं ज़्यादा इनके मिडफील्डर और अटैकिंग प्लेयर पे ही फोकस कर रहा हूँ। बट आपको किसी के साथ जाना है, आप एमरसन रॉयल के साथ जा सकते हैं। अटैकिंग वाइज बहुत इंप्रेसिव है, डिफेंसिवली भी डिसेंट है। इनफैक्ट लास्ट मैच में जो सिटी के अगेंस्ट हुआ उसमें एमरसन ने स्कोर किया है। तो एमरसन श्योरली आपके लिए एक नंबर वन चॉइस रहेंगे मेरी डिफेंस सेक्शन से, बट अभी मैं इनके सारे डिफेंडर स्किप कर रहा हूँ। परिसिच की रिसेंट फॉर्म भी ज़्यादा अच्छी नहीं है, मिडफील्ड सेक्शन में इनसे बेटर ऑप्शन मिल रहे, मैं इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ। अभी मैं मिडफील्ड में होइबक को श्योरली पिक करूंगा। होइबक वो रिलायबल प्लेयर है जो आपको I think बिना गोल असिस्ट बीस पच्चीस सेव पॉइंट दे सकता है, डिफेंसिव वर्क भी करता है और ये बंदा बॉक्स टू बॉक्स आगे गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है। तो मैंने होइबक पिक किया। आप चाहे तो होइबक के प्लेस में बेंटनकूर को भी पिक कर सकते हैं, या अगर आप सन पिक नहीं कर रहे, कुलुसेस्की पिक नहीं कर रहे, तो आप होइबक बेंटनकूर दोनों के साथ जा सकते हैं। बेंटनकूर भी आपको इस मैच में अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, बट अभी मैंने बेंटनकूर को तो इग्नोर किया, मैं अभी के लिए होइबक के साथ गया हूँ। अब मैं फॉरवर्ड में केन को श्योरली पिक करूंगा। टेलिस्मैन है टॉटनम के, ऑलरेडी 16 गोल मार चुके हैं, कोई आसपास भी नहीं है, एक असिस्ट है, पेनल्टी टेकर भी यही है। अगर आपको लग रहा है क्लोज मैच होगा, आप स्मॉल लीग में इनको वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं, तो मैं केन को भी हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करूंगा। अब एक जो फाइनल कॉल है मैं आप पे छोड़ रहा हूँ, सोन वर्सेस कुलुसेस्की वाला। सोन की रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं थी, बट लास्ट जो इनका एक कप मैच हुआ है उसमें सन ने दो गोल मारे और उससे पहले फुलम वाले में भी असिस्ट दिया। I think धीरे धीरे वापस अपनी फॉर्म पकड़ लें और सन एक बहुत बड़े प्लेयर है। लास्ट सीजन इन्होंने जॉइंट गोल्डन बूट जीता था, तो इस वजह से सन को तो अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। लेकिन आप स्पॉट एक ही है, क्योंकि मैं होइबक केन पिक कर रहा हूँ, लोरिस पिक कर रहा हूँ और फोर्थ मेरे पास कुलुसेस्की और सन में ऑप्शन है। कुलुसेस्की ने लास्ट टाइम सिटी के अगेंस्ट स्कोर किया था, ऑल्दो मैंने वो मैच देखा था, एडरसन जो गोलकीपर है सिटी के उनका एरर था, लेकिन अगर कुलुसेस्की गोल असिस्ट नहीं करेंगे ना तो शायद ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे। वैसे तो सन भी उतने नहीं देते, बट स्टिल मैं इन दोनों में थोड़ा सा ज़्यादा सन को ट्रस्ट करता हूँ, इस वजह से अभी मैं सन को पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन आप सन हटा के कुलुसेस्की या आप होइबक को पिक नहीं करते, आप इन दोनों को ही पिक कर सकते हैं अलॉन्ग साइड हैरी केन। तो ये टॉटनम की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी खेल लेंगे और ये मैंने टॉटनम के सीएन के स्टेट लिखे हैं प्रीमियर लीग के।
अभी जो मेरी prediction है, मैं एक two one narrow Man City victory के साथ जा रहा हूँ, लेकिन ये थ्री टू फोर टू ऐसा भी हो सकता है। और अगर टॉटनम अपने घर में एक सरप्राइज विक्ट्री रजिस्टर करती है, मुझे शौक नहीं होगा, क्योंकि टॉटनम का होम रिकॉर्ड बहुत अच्छा है सिटी के अगेंस्ट। अब मैं आपको अपनी डेमो रफ टीम दिखाता हूँ। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने लोरिस टॉटनम से लिए, मैंने अभी सिटी के तीन डिफेंडर ले लिए, लपोर्ट, एके एंड एकेंजी। यहाँ मैंने डिब्राइना, मारेज, ग्रिलिश और अर्लिंग हालैंड को पिक करके कैप्टन किया। वहां से मैंने होइबक, केन और ह्यूंग सन को पिक किया है। चेंजेस आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले आपको सेफ जाना है, ग्रिलिश हटा के आपको लग रहा है फ्लॉप जाएंगे तो इनके प्लेस में रॉड्री ले सकते हैं। दूसरा चेंज, आप सोन या होइबक में किसी एक को हटा के कुलुसेस्की को ले सकते हैं। बाकी तीसरा चेंज आप क्या कर सकते हैं, अकेंजी हटा के चाहे तो काइल वॉकर के साथ जा सकते हैं। फिलहाल कैप्टनसी मैंने हालैंड को ही दिया है। वाइस कैप्टनसी अगर आप सिटी को बैक करें तो Mahrez and De Bruyne best and safest option है। अगर आपको लग रहा है क्लोज मैच होगा, आप केन को भी वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे Telegram Channel से। तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।